हलो भाईयों कैसे हैं आप सब मेरे नाम है अभी शेक और मैंने अपने एसू जैनफोन मैक्स प्रो एमवन में एर ओएस को इंस्टॉल किया था जो की एक कस्टम रॉम है एंडुड 9.0 पाई पर बेस्ट है फिफ्ट नॉवंबर 2018 का सिकरिटी पैच आपको इस रॉम में देख हैं बेटे लाइफ कैसी है चार्जिंग टाइम कैसा ही आपको देखने को मिलता है कैमरा परफॉर्मेंस गूगल कैमरे को इंस्टॉल करने के बाद कैसी है और नए साइड है यहा पर काम करता है यहां पर आल्रेडी इनेबल मिलती है आपको तो यह सब कुछ आज के इस एकदम experience देखने को मिलता है जो कि हमारी lock screen से हम start करते हैं तो typical lock screen देखने को मिलती है जिसमें left और right में कोई shortcut keys हमें देखने को नहीं मिलती है payment scanner काफी अची तरीके से काम करता है जनरल यहाँ पर UI काफी fluid है कोई lags वगर आपको देखने को नहीं मिलेंगे एक launcher भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है थोड़ा different सा launcher है आप इसको pixel launcher बोल सकते हो और जो अपने quick tiles है वही अपनी android pie वाले देखने को मिलते हैं जो कि rounded management को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी management को लेकर management काफी अची तरीके से यहाँ पर optimize किया गया है कोई भी यहाँ पर reload नहीं होती है तो यह काफी अच्छी बात है उसके प्रिइंस्टॉल्ड कुछ apps यहाँ पर दे गई गई हैं जो कि मुझे आपको देखने को मिलती है messaging की application है phone app है music application है phonograph और एक application recorder की जिसमें आप audio भी record कर सकते हैं और screen record भी हाँ पर कर सकते हैं तो यह apps हैं शाय से आप के लिए useful हो बढ़ यार जो stock हमें play store में application मिलती है वो सारी हमारे phone में installed होती है तो यह double application हो जाती है बढ़ यहाँ पर आप इसक directly gcam install करना है video description में आपको link दे दूँगा gcam का भी और pixel 3 XL का port जो की है night sight वाला उसका भी तो दोनों perfectly काम कर रहा है मैंने try कर लिया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कोई issue आपको देखने को नहीं मिलेगा अब एक जो bug हमें सारे ही custom ROM में मिलता है android pie की auto rotation वाला तो वो still यहां पर है कभी-कभी ठीक से rotate कर देता है phone को बड़ कभी-कभी दिक्कत देता है तो सारे ही almost custom ROM में आपको यह बग देखने को मिलेगा और इसको छोड़के कोई भी आपको यहां पर बग देखने को नहीं मिलता है यहां पर native video calling का कोई भी feature में देखने को नहीं मिलता है ब प्रैप ब्राइटनेस एप एक्शन और एप ड्रॉवर में जो एप एक्शन सापको देखने को मिलता है स्लाइसे री डिजाइंड रिसेंट मैं न्यू डैश बोड एप टाइमर आपको देखने को मिलता है विंड डाउन है डून डिस्टर्व वगरा वाले features जो आपको पा यहां पर पावर वगरा जो आपको information वापे शो हो जाएगी एंड डिस्प्ले का फीचर है डबल टैप टूवेग डबल टैप फीचर है वोल्टी का इकन को हाईड और आप कर सकते हैं क्लॉक एंड डेट सैटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं स्टैस बार में राइट और में डाइटं से कुछ ट्वीक कर सकते हैं कुएक पैनल वाप टुई कर सकते हैं कृच साइज और यह कालम वगरा को को चेंज कर सकते हैं उसके कुछ और फीचर फीचर मुझे पता नई यहां पर क्यूं दिया गया है नाहीं आप कोई शीरечение को सकता है अपना Android बेस वो भी आपको देखने को नहीं मिलता है डबल टैप टू जब टू कैमरे का फीचर है पावर बटन को प्रेस करने के बाद एक्टिवेट टॉच का एक ऑप्शन है पावर बटन से ही आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं स्वाइप आप ऑन होम का एक फीचर है वो भी आप चेक अमेजिंग है मैं क्या पता हूं यार सबसे बैस्ट बैटर लाइफ वाली रॉम मुझे लगी है अभी तक स्टॉक एंड्रोइड में भी मुझे इतना जदा बैटर लाइफ देखने को नहीं मिला है अपनी स्टॉक रॉम में जो इस एंफोन मैक्स प्र एंवन की है तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर दस घंटे तक का स्क्रॉन टाइम आपको इस रॉम में देखने को मिल सकता है मुझे आट घंटे प्लस का स्क्रॉन टाइम मिला था जब मेरे फोन में अल्मोस्स 17 बैटरी लेफ्ट थी और आपको दस परसन बैटरी पे एक घंटा प्लस पास आपके फोन को लगते हैं फुली चार्ज होने में 0-100% की हम बात करें तो बात करते हैं फिंगर्पिंट स्पीड की जो फिंगर्पिंट स्कैनर की है तो बाई वह ओके मैं कहूंगा बिल्कुल फास नहीं है स्लो नहीं है बट स्टॉक रॉम से थोड़ा सा बैटर है अपने मैक्स प्रो में अगर आप भी फेस करें तो मुझे ज़रूर से नीचे कमेंट्स में बता देना और अगर हम बात करें ओवरॉल इस रॉम की तो बहुत ही कमाल की रॉम है यार सारे ही रिक्वाइड जो फीचर होते हैं जो नैसेसरी फीचर होते हैं जिनकी आपको डे कमाल की रॉम है आप इसको ट्राइड कर सकते हैं अपने मैक्स इंस्टॉलेशन की बात करें तो बहुत ही सिंपल है आपको अपने फोन में डाउलोड करनी है कस्टम रॉम जो की एरो ओस 9.0 बेस्ट है डिस्क्रिप्शन में लिंग आपको मिल जाएगा जी आपस आपको डा आप खिलाडी हो आप कर लोगे तो अगर आप लैस्ट करना चाहते हो तो बैकप कर लेना करेंट रॉम को और उसको मूव कर लेना अपने PC या फिर मेमरी कार्ड में ताइब को कोई दिक्क्त आया तो आप री स्टोर में जाने के बाद में करने के बाद उस बैकप को प्ट Laa है तो उसके बाद आपने इंटरनल डेटा है तो उसके बाद आपको करना है रॉम को इंसेटो करने के बाद के स्टोर आपको ने को ने बाट, अगर यह टाइम लेता है क्ट उसको पंदरा मेंट से जाता है बूट करने में तो भाई पावर बटन को प्रेस करके रखना दुबारे से फोन को एक बारी ओन कर लेना उसके बाद आपका यहां पर फ्लैश हो जाएगा तो भाई इस तरीके से वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक केर